जैन दूस्तो मेरे ना में अतुल और स्वागत है आपका अपने यूटूब चोनल अतुल टेक बजार में दूस्तो अगर आपको अपने मोबाइल में रियल्मी या ओपो के मोबाइल में कोई भी थार्ड पार्टी फॉंट एपलाई करना है तो यह वीडियो जो है आपके लिए काफी जदा इंपोर्टेंट होने वाला है तो दूस्तो वीडियो सुरू करने से पहले अगर से अपने चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्र भी थार्ड पार्टी फॉंट जो है आप एपलाई कर पाऊगे रियल्मी और ओपो की डिवाइस में तो यहां पे सबसे ज़्यादा डिमांड थी बहुत पहले से कि यहां पे जो सैमसंग का जो कूल जच फॉंट था आपने देखा ही होगा आपको पता होगा अगर आपने स पार्ट पार्टी फॉंट आप यूज कर पाऊगे अपने ओपोर रियल्मी के डिवाइस में तो इसके लिए दोस्तों आपको जो प्ले स्टोर है उसमें एक एप जाके डाउनलोड कर लेनी पड़ेगी इस एप का नाम है जैट फॉंट तो यहां पे इसके रिगारिंग में पहले भी वीडियो मना चुका हूँ अगर आपने नहीं देखा तो आप देख सकते हो तो यहां पे जैट फॉंट जो है इसमें जो फॉंट एवलेबल होते हैं वो आप यूज कर सकते हो बड़े आप चाहो तो थर्ड पार्टी फॉंट अलग से जो कि आपको अच्छा लग जब हम यहां पर थर्ड पार्टी फॉंट इंस्टॉल करेंगे तो यहां पर मैंने इससे डाउनलोड कर लिया है यहां पर यहां पर यहां पर थर्ड पार्टी जो फॉंट है डाउनलोड करके अप्लाय कर सकते हो सिंपली यहां पर इससे आपको कर देना है और यहां पर यह जो है री डिरेक्ट हो जाएगा जैट फॉंट में तंग करना की बाद दोस्तों आप देख सकते हो कूल जैट फॉंट जो है सैमसंग का वहाँ पर आपको दिखने लगा होगा और यहां पर सेट के बटन पर आपको टैप कर देना दो आपको टैप कर देना है उपर वाला जो आप्शन है वह वर्क नहीं करेगा क्योंकि आगर आपके पास यहां पे अंडॉयड 10 है तो अगर आप इससे लेसर में वर्क कर दो एंडॉयद 9 और 6 में तो यह उपर वाला ओप्शन वर्क कर जाएगा बट हम यहां पर टैप करना पीछ वाले option में मिन्स यहां पे जो second wall option है आप इससे tap कर दीजेगा इसके बाद दोस्तों दो चीज़ें आप इंडिकेट हो जाएगी यहां पे आपको जो region है वो यहां पे man mark करना पड़ेगा और support die character जो है उसे on करना पड़ेगा तो simply आपको setting में यहां पे चले जाना है से पर भी यह method में बता चुका हूँ यहां पे आपको चले जाना है और जो reason है आपको इसे man mark कर देना है और इसके बाद दोस्तों आपको back आ जाना है और यहां पे setting section में आपको एक और option देखने को मिलेगा display and brightness वाला यहां पे आपको चले जाना है और यहां पे आप देख सकत जो cool judge font था third party font यहां पे simply apply हो चुका है और सारे system में आपको यह font नज़र आएगा और basically दोस्तों यह जो font है Samsung का font है और यहां पे हम इसे use नहीं कर सकते है और यहां पे आप इसे third party font के रूप में use कर पाओगे अगर आपको और भी कोई font third party font अच्छा लगता है तो आप इस method के through यहां पे इसे apply कर पाओगे बट यहां पे दोस्तों एक problem यह आ जाती है कि जो timing है वो यहां पे manmar की fit हो जाती है means Indian timing के according जो manmar की timing है वो एक घंटा आगे है तो one hour आप आगे हो जाते हो यह चीज आप ध्यान में रखिएगा और एक और चीज में आपके साथ यह भी share करन में मार ही था बट यहां पे जो था timing automatically इंडियन के according हो गई थी तो जो reason था manmar ही था बट timing जो थी वो इंडिया के according हो गई और apply करने के बाद आपके साथ भी ऐसा होता है तो मुझे comment section में जरू से बताए को तो इस type से आप दोस्तों देख सकते हो जो cool judge font है आपे simply apply हो गया औ आप इसे use कर सकते हो और यह totally free है यहां पर कोई 5-minute trial वाला issue भी नहीं आने वाला है तो real me के regarding दोस्तों और भी कोई question आपके mind में होंगे तो मुझे comment section में जरू से पुछेगा या फिर telegram group को भी आप जोईन कर सकते हो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही यह वीडियो आपको आपको